हैदराबाद के हमारे दोस्तों और बुजुर्गों आज कल इलेक्शन का महौल है जी एचेमसी का इलेक्शन चल रहा है ऐसे महौल में सभी पॉलिक्टिकल पार्टीज के लीडर्स देर रात तक आप लोगों से मिल रहे हैं अपनी प्लैनिंग आपको बता रहे हैं मगर साथ में हमें पता चला है कि कुछ ऐसे भी लोग हैं जो हमारी शहर हैदराबाद की तरक्की से जलते हैं और ऐसे लोग जो हैदराबाद की तरक्की को नहीं देख पा रहे हैं वो किसी न किसी तरीके से कॉमिनल इसू दंगा करने के लिए कुछ न कुछ तरकीब सोच रहे चाहे वो Facebook पर गलत चीज का publicity हो, Twitter में कुछ पुरानी चीज़ें को मौर्फ करके डालने का बात हो, या false news, propaganda इन सब बातों का सहारा लेकर हैदराबाद का जो अमनोचैन है, उसको वो लोग बिगारना चाहते हैं. दोस्तों, चुनाओ आते हैं, चुनाओ जाते हैं, लेकिन शहर हमेशा रहता है, हम अपने शहर को नहीं हारने देंगे, और किसी भी हालत में इस तरह के communal लोगों को हम सफल नहीं होने देंगे, आप और हम मिलकर इन शैतानों को नंगा करके कानून के सामने रखेंगे, जिससे कोर्ट में उनको सजा मिले, मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, कि इस तरह का कुछ भी फॉल्स प्रोपगांडा अगर आप देखते हैं, आप विश्वास नहीं कीजिए, आप पहले पुलिस से बात करिए, इस तरह के communal लोगों के लिए ही पीडी एक्ट बना है, और अगर जरूरत हुआ, तो इन शैतानों को पीडी एक्ट के तहट हम चंचल गुड़ा भी भेजेंगे, आपने और हम सबने मिलकर इस सुन्दर शहर को अपने हाथों से सवारा है, सजाया है, आप चाहते हैं कि कुछ शैतानों के हाथ इस शहर का अमंचैन बिगड़े, बिलकुल न आप और हम मिलकर हैदराबाद का जो पर्चम है, इसको और उपर ले जाना है, जिससे कि यहां इन्वेस्टमेंट पढ़े, रोजगार बढ़े, और ज्यादा बड़ी-बड़ी कंपनिया आएं, और वेल्थ जेनरेशन हो, हम और आप मिलकर हैदराबाद को बहतर से बहतर ब मिलकर हम उम इब डिरी कि यहां आप आप वेल्गार इन्वेस्टमेंट, हम पमिलकर हैदराबाद को करना है, जिससे कि यहां राफ जेन्वेस्टमेंटुरमेंटुरमेंटॉचरमेंटूश।